प्लातेहर जीले के मनिका थाना छेतर अंतरगत सिंजो गाउं में आपसी विवाद में पती ने अपनी पत्नी की निर्ममता से हत्या कर दे। इस गटना की खबर के बाद जहां लोग अचंबित हैं वही पूलिस पुरे मामले की छान बीन में जुट गई है। आपको बता दें मनिका के सिंजो गाउं में संभू प्रसाद नामक व्यक्ति ने अपनी पत्नी से विवाद में अपना आपा खो बैठा और 35 वर्षी अपनी पत्नी कुमल देवी की निर्मम तरीके से हत्या कर गले में और पेट में चाकू से वार कर लहुलुहान इस्तिती में सव को छोड़कर संभू प्रसाद परार हो गया इस गटना का वीडियो इतना विभत्स है कि ये वीडियो हम आपको नहीं दिखा सकते किदर घटना के सुचना मिलते ही प्रशिक्षू डियस्पी प्रदीप कुमार साहू और खाना प्रभारी राणा भानु प्रताप सिंग मौके पर पहुंचे सव को कबजे मिलेकर अंत परिक्षन के लिए लातेहार सदर अस्पताल भेज दिया वहीं हत्यारे की गिरभतारी क के लिए चाप्रमारी शुरू कर दी है महिला की हत्या के बाद उसके दो पुत्र और एक पुत्री का रो रोकर बुरा हाल है कि यह अब सुचना मिली कि कॉमल देवी करी 35 वास इनके घर पे इनका सव बढ़ा हुआ था जाच के विशे में उनके घर गहें वहाँ पि देखा गिया कि उनके जड़े में धर्दार चाकु से चोटके निशान है और पेट में भी बही जगा that निसान है प्रतीथ होता है। हे थापी दल्या मै 설क 커피 गर्मीनों और आसपास के परिजनों से पता चला है कि उनके बीच में घरिलू विवाद हमेशा से होते रहें और यह एक अभी तक हमें पता चला है कि घरिलू विवाद है अनभी वह पे भी जांच की जानी है